स्क्रीन पर ICSE एंड ISC के जो इंफॉर्मेशन आपको दिख रहे हैं वह बताता है कि CISCE ने सबसे पहले ISC के लगभग सभी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट के chapter wise split up marking system को दे दिया है। यही नहीं, मैंने बहुत पहले कहा हुआ है, दो महीने पहले मैंने वीडियो बना के बताया था कि जुलाई के मिड में ही कि CISCE ने अपने सभी स्कूलों को और सब्जेक्ट टीचरों को split up marks wise chapter थे उसको बता दिया था और कहा था कि मंथली प्रैक्टिस कराने के लिए CISCE ने सबसे ज़्यादा फोकस दिया हुआ था। और उस समय मैं उन बुक को बता रहा था तो लोग कह रहे थे कि नहीं भाई ये तो ऐसे ही है, लेकिन CISCE ने न सिर्फ ISC के बल्कि ICSE के सभी सब्जेक्ट के chapter wise split up marking को बता दिया है। अब chapter wise split up marking क्या है या यह क्या कहती है, तो आप इसको इस तरह से समझ सकते हैं कि मैथ में आपको टोटल पढ़ने हैं चैप्टर ट्वेंटी 2024 के बोर्ड एग्जामिनेशन में। अब जो फर्स्ट चैप्टर है जीएसटी या सेकंड चैप्टर है रिक्रूटिंग डिपॉजिट अकाउंट या फिर share and dividend, linear equation या quadratic equation, ratio and proportion, तो इनसे कितने मार्क्स के मैक्सिमम क्वेश्चन 2024 के बोर्ड एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं। मैं सिर्फ मैथ की बात नहीं कर रहा हूं, यदि आप फिजिक्स के भी ले लीजिए तो फिजिक्स भी एक्चुअली तो 80 मार्क्स के होंगे पेपर, तो वहां पर भी आपको total out of 12 chapter जो इंटरनल ऑप्शन वाले चैप्टर हैं उनको भी इंक्लूड करते हुए यह बता दिया है कि फोर्स से कितने मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाने हैं, वर्क एंड एनर्जी से थ्री टू फाइव मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाने हैं, मैकेनिक्स से टू मार्क्स से सिक्स मार्क्स तक के क्वेश्चन पूछे जाने हैं, रिफ्रैक्शन से सिक्स मार्क्स तक के क्वेश्चन पूछे जाने हैं, refraction of light through a lens यहाँ पर फोर टू फाइव मार्क्स के क्वेश्चन है, साउंड से फोर मार्क्स के क्वेश्चन है और इसके क्वेश्चन है। इसके अलावे जो प्रोजेक्शन यानी कि न्यूमेरिकल्स हैं उसके अलग कैटेगरी कैटेगराइजेशन हुए हैं। तो कुल मिला के ट्वेल्व चैप्टर में आपके 80 मार्क्स के डिवीजन होने पर on an average six to eight marks each chapter बन रहे हैं। कहीं पर थ्री मार्क्स है तो कहीं पर नाइन मार्क्स है और कहीं पर ट्वेल्व मार्क्स है। पॉइंट नंबर टू कि यदि आप ये बात अपने सब्जेक्ट टीचर से, स्कूल टीचर से यदि उनको पता होगी तो, नहीं पता होगी तो कहेंगे कि नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन यदि उनको पता है तो वे आपको बता देंगे, क्योंकि CISCE ने अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर जब इकोनॉमिक्स ISC का जारी कर दिया है तो फिजिक्स का भी मेरे पास था, और अभी मैं देख पा रहा हूँ, नहीं तो नेक्स्ट वीडियो में मैं सर्टेनली शेयर करूँगा कि फिजिक्स का चूँकि अभी थोड़ी सी परेशानी हो गई, बैंक से जा रहा था तो एक्सीडेंट थोड़ा टाइप हो गया, तो कहाँ रखा है मुझे दिख नहीं रहा है। अगर मैं उसको पा लेता हूँ, खोजता हूँ, तो मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगा। और प्रत्येक सब्जेक्ट के chapter wise split of marking system monthly preparation के साथ साथ आपको ये जानकारी हाफ ईयरली यानी फर्स्ट टर्मिनल एग्जामिनेशन जो 80 मार्क्स के सभी सब्जेक्ट ICSE में और ISC के फिजिक्स, केमिस्ट्री, इनमें बायो में 70 मार्क्स के जो होंगे उनको छोड़ के आपके जैसे कंप्यूटर में है तो उसमें अलग मार्किंग सिस्टम हो जाती है, म्यूजिक है, फाइन आर्ट है, फिर पीएचई में है, तो इनमें मार्किंग सिस्टम अलग होंगे। इसके हिसाब से आपको पता चलना चाहिए। इवन कंप्यूटर और इकोनॉमिक्स के साथ कंप्यूटर एप्लीकेशन और पीएचई जैसा सब्जेक्ट में बताया गया है कि प्रत्येक चैप्टर से कितने मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएंगे और लॉन्ग आंसर होंगे, शॉर्ट आंसर होंगे। इस विषय पर भी काफ़ी कुछ डिस्कशन हुए, तो मैंने आपके साथ सबसे पहले शेयर किया, प्रूफ भी आपको दिखा दिया, तो पता चल गया ना। अब आपको पता करने हैं, नहीं यदि पता लगती है तो मैं यहाँ पर वीडियो बना के शेयर जरूर करूँगा। तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को शेयर और सब्सक्राइब।